नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पे, जहां पे हम बात कर रहे हैं एम्ब्रॉयडरी design के बेहतरीन प्रोग्राम wilcom दो हज़ार छह के बारे में। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एक छोटे से फिगर को ड्राइंग और पंचिंग के लिए, जिसके अंदर हमने जो मटेरियल आपको प्रोवाइड किया हुआ है, हमारी Telegram channel के ऊपर एक मटेरियल नाम का फोल्डर रखा हुआ है, जिसके अंदर से आप कुछ ना कुछ चीज़ें अपने डिज़ाइन को बनाते समय इस्तेमाल कर सकते हो। तो वो कैसे किया जाता है वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। वो design को ड्राइंग करने के लिए मैंने पहले से एक design को सिलेक्ट करके रखा हुआ है। वो design को मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ। अभी हमें ये design को यहाँ पे ड्राइंग करना है। एक फोटो मेरे पास अवेलेबल है, लेकिन इसकी साइज वगैरह कुछ भी हमें सेटिंग नहीं पता है। तो ऐसी चीज़ों को अगर हमें ड्राइंग करना हो तो हमें किस तरीके से बनाना होता है वो मैं आपको बताता हूँ। सपोज मान लीजिए इस तरीके का कोई भी फिगर हमारे पास आता है जिसके अंदर आपको साइज का पता नहीं होता है, तो यहाँ पे देखिए ये रेड कलर के जो डॉट्स बने हुए हैं वो यहाँ पे स्टोन लगे हुए हैं। तो स्टोन के ऊपर हम एक छोटा सा राउंड यहाँ पे बनाते हैं। इस तरीके से हमने यहाँ पे ये राउंड बनाया है। ये राउंड का जो अभी का रेगुलर साइज जो है वो अभी three point three three M M है, लेकिन यहाँ पे कपड़े के अंदर जो स्टोन लगते हैं वो मिनिमम चार एम एम से लेके पाँच एम एम तक भी होते हैं, लेकिन ज़्यादातर साड़ी वगैरह की डिज़ाइनों के अंदर चार एम एम और पाँच एम एम के यहाँ पे स्टोन लगते हैं। तो हमें यहाँ पे ये पाँच एम एम का स्टोन ले लेना है। इसको हम पाँच एम एम की साइज़ करेंगे यहाँ पे, तो ये फिगर हमें जो भी हमारे पास सैंपल अवेलेबल है उसको हमें एक सौ पचास तक बड़ा करना पड़ेगा, तब जाके हमारा रेगुलर साइज़ के अंदर ये वाला बूटा जो है वो सही तरीके से बैठेगा। तो मैं पूरा कंट्रोल ए करके पूरी design को सिलेक्ट कर लेता हूं और यहाँ पे हमारा जो हंड्रेड बना हुआ है वह वहाँ वन फिफ्टी कर देता हूं। इस तरीके से वन फिफ्टी करके एंटर दे देंगे तो इस तरीके से हमारा ये वाला जो फिगर है वो बड़ा हो जाएगा और यहाँ हमारा राउंड जो है वो राउंड पाँच एम एम का हो जाएगा। अभी हमारा ये जो फिगर है वो कुछ कुछ सही तरीके से बैठा हुआ है। तो अब हम यहाँ पे इसको लॉक करके design को ड्राइंग करने की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पे राउंड शेप को बनाना है। राउंड शेप बनाने के लिए बाउंड्री बनाना ज़रूरी है। बाउंड्री बनाने के लिए हमें यहाँ पे एक इलिप्स को सिलेक्ट करना है। इलिप्स को सिलेक्ट करने के बाद इस तरीके से हम यहाँ पे इलिप्स को रख देंगे। इलिप्स को रखने के बाद हमारी यहाँ पे बाउंड्री लाइन जो भी होती है वो बाउंड्री लाइन हमें पता चल जाती है कि हमें यहाँ तक इसके बाउंड्री के अंदर काम करना है। वो बाउंड्री को हम यहाँ पे स्टेम टिच का शेप दे देते हैं इस तरीके से। अगर स्टेम टिच मोटा लगता है तो हम यहाँ पे इसको रन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। इस तरीके से रन में कन्वर्ट कर देंगे। रन में कन्वर्ट करने के बाद हम एक रन और अंदर खींच लेंगे। इस तरीके से एक रन यहाँ भी दिख रहा है।
और अंदर मिरर लगा हुआ लग रहा है और इसके अंदर और एक मिरर बना हुआ है, तो हम इसको यहाँ तक ऐसे खींच लेंगे। इस तरीके से हमारा फिगर बना हुआ है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे दो स्टार बना हुआ है, वो मोटिव से बना हुआ है। तो मोटिव से स्टार बनाने के लिए हमने पहले से ही मोटिव को बनाया हुआ है, तो इस तरीके से हम यहाँ पे मोटिव ले लेंगे। लेकिन यहाँ पे हमारा डिफ़ॉल्ट मोटिव जो है वो स्टार वाला नहीं सिलेक्ट हुआ है, तो हमें यहाँ पे स्टार वाला जो हमारा मोटिव बना हुआ है उसको सिलेक्ट कर लेना है इस तरीके से और यहाँ पे अप्लाई कर देना है। तो अप्लाई करने के बाद तुरंत हमारा ये वाला जो मोटिव है वो मोटिव यहाँ पे सिलेक्ट हो जाता है और हमारा यहाँ पे पैटर्न जो भी है वो बन जाता है। इस तरीके से हमारा यहाँ पे पैटर्न बन जाएगा। उसको हम यहाँ पे रिशेप भी कर सकते हैं। इस तरीके से हमें इसको रिशेप कर देना है। ये जो हमारा साइज़ है मिरर का वो यहाँ पे पाँच एम एम बना हुआ है। इस तरीके से हम उसके साइड में दूसरा जो मोटिव बना हुआ है उसको भी हम यहाँ से इस तरीके से बना लेते हैं। वो भी हमारा डिफ़ॉल्ट नहीं है, तो हमें यहाँ मेक प्रॉपर्टी करके यहाँ पे अप्लाई प्रॉपर्टी कर देना है। तो हमारा जो पहले मिरर बना हुआ था उसी तरीके से यहाँ पे उसी प्रॉपर्टी के अंदर ये हमारा दूसरा मिरर भी जो है वो मोटिव के साथ बन जाता है। हमें ये विंडो को बंद कर देना है। इस तरीके से हमारा ये वाला फिगर जो है वो बनने वाला है। इसके सेंटर में एक मिरर लगा हुआ है, तो हमें यहाँ पे मिरर लगा देना है। मिरर कहाँ से लेंगे हम, यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमारे पास मिरर पहले से ही बना हुआ है। जो भी मैंने आपको यहाँ पे मटेरियल प्रोवाइड किया हुआ है हमारी Telegram channel के ऊपर, उसी में से आपको यहाँ पे कुछ कुछ फिगर जो है वो काम आ जाएंगे। ये वाला फिगर जो है वो भी काम आ जाएगा। हम यहाँ पे कंट्रोल ओ करके डेस्कटॉप को खोल रहे थे और उसके अंदर हमारा ए एम नाम का जो फोल्डर है वो यहाँ पे बना हुआ है। तो हमें ये और ये वाला फिगर दोनों ले लेना है और उसको हमें यहाँ पे हमारे डिज़ाइन के अंदर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद ये वाला जो मिरर है उसको हमें अल्टर आर ए सी करके इसके सेंटर में ले लेना है और ये वाला फिगर जो है उसको हमें यहाँ पे सेट कर देना है। इस तरीके से हमारा ये जो वाला फिगर है ये वाला फिगर यहाँ पे सेट हो जाएगा। उसको छोटा बड़ा कुछ भी साइज़ में आगे पीछे करना हो तो हमें उसको कर देना है इस तरीके से। उसका फिगर का कलर जो है वो हमने दूसरे पेज में से लिया, वो येलो कलर है, हमें यहाँ पे ग्रीन कलर कर देना है क्योंकि हमारी डिज़ाइन जो बनने वाली है वो यहाँ पे ग्रीन कलर में ही बनने वाली है। इस तरीके से ये वाला हमारा डिज़ाइन जो भी है वो बन जाएगा। तो अब हमें इसके अंदर क्या करना है, इसके अंदर हमें यहाँ पे साटिन को भरना है। साटिन को किस तरीके से भरेंगे, तो हमें पहले इसका सेंटर फिक्स कर देना है कि ये हमारा सेंटर किस तरीके से बनेगा। इस तरीके से हमारा जो गाइड नाम का टूल आता है उसको हमें इस्तेमाल करने है ना करना है, वो टूल को हमें इस्तेमाल करना है और इस तरीके से हमारा यहाँ पे रिंग बन जाएगा। हम यहाँ पे रिंग की मदद से यहाँ से लेके यहाँ तक एक रन देंगे, दो बार एंटर प्रेस करेंगे, बाहर की साइड खींचेंगे तो हमारा इस तरीके से ये वाला रिंग जो है यहाँ बन जाएगा। उसको कंट्रोल एक्स we करके अंदर की साइड ले लेंगे। फिर से एक बार रिंग को सिलेक्ट करेंगे, रिंग को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ सेंटर के अंदर एक पॉइंट देंगे और उसके बाद इसको बाहर खींचेंगे। बाहर खींचने के बाद यहाँ तक आने के बाद दो बार एंटर प्रेस करेंगे, फिर उसको बाहर खींचेंगे, यहाँ पे दो बार एंटर प्रेस करेंगे, तो इस तरीके से हमारा रिंग बन जाएगा। अभी दोस्तों क्या होता है कि अभी यहाँ यहाँ कुछ बिगिनर्स होते हैं वो ये मिस्टेक करते हैं कि ये वाला जो रिंग हमने सिलेक्ट किया है वो सी, सिलेक्ट की हुई रिंग को डुप्लीकेट करते हैं और यहाँ से ही इस तरीके से इसकी साइज़ को बड़ा कर लेते हैं, लेकिन ये सही मेथड नहीं है। आपको यहाँ पे हर बार रिंग को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद सेंटर के अंदर एक पॉइंट दे के उसको बाहर की साइड खींचना है, फिर यहाँ पे दो बार एंटर प्रेस करना है और यहाँ पे वापस बाउंड्री लाइन पे जाके हमें यहाँ पे दो बार एंटर प्रेस कर देना है। तो इस तरीके से हमारा जो अंदर का फिगर है वो इस तरीके से बन जाएगा। देखिए दोस्तों इस तरीके से हमारा बन गया है। अभी हमें ये वाला फिगर जो है वो फिगर बना लेना है। ये वाला हमारा फिगर कुछ इस तरीके से बना हुआ दिख रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये वाला मैं फिगर यहाँ पे ड्राइंग करता हूँ। इस तरीके से ये हमारा फिगर बन जाता है। हमें इसको साटिन में कन्वर्ट कर देना है, तो इस तरीके हो जाएगा। ये वाला हमारा यहाँ बनेगा और इसके ऊपर हमें ट्रिपल रन को देना है। ट्रिपल रन हमारा इसके ऊपर चलेगा। इस तरीके से हमें इसकी साइज़ को है वो साढ़े तीन एम एम कर देना है। इस तरीके से ये वाला हमारा ग्रुप बना देना है और यहाँ पे ये वाले फिगर को भी इस तरीके से यहाँ बिठा देना है। ये नहीं बनता है तो अगर इसको यहाँ पे सेट नहीं होता है कोई भी फिगर, तो इस तरीके से हमें आगे पीछे करके भी कुछ ना कुछ करके हमारे जो फिगर होते हैं वो फिगर को यहाँ पे सही तरीके से फिनिशिंग आए उस तरीके से ही सेट करना होता है। अगर ऐसा भी नहीं बनता है तो इस तरीके से फिगर को आप थोड़ा सा आगे ले लीजिए और यहाँ पे दूसरा फिगर आप ड्रॉ कर सकते हो। इस तरीके से अगर कोई भी फिगर आपको डाउट लगे कि ये वाला फिगर यहाँ सेट नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पे नीचे ड्राइंग जैसा आता है वो ड्राइंग के हिसाब से अपने फिगर को आप ड्राइंग भी कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कि किस तरीके से आपका फिगर जो भी है वो यहाँ पे बना हुआ है। इस तरीके से आप ये फिगर को बना सकते हो। यहाँ पे कंबाइन करके हम इसको इस तरीके से बना देंगे। हमें इसके ऊपर भी ट्रिपल रन जो हमारा चलने वाला है वो ट्रिपल रन यहाँ से हमारा ऊपर की साइड ही चलेगा इस तरीके से। उसका जो लेंथ है वो लेंथ हम यहाँ पे साढ़े तीन एम एम कर देंगे और दोनों को ग्रुप बना देंगे ताकि हमें दूसरी साइड रखेंगे तो उसको बार बार पंचिंग करना नहीं पड़ेगा। इस तरीके से ये फिगर को हम यहाँ पर भी रख देंगे। इस तरीके से ये सेट हो गया यहाँ पे। लेकिन ये वाला जो फिगर बन रहा है वो बहुत बड़ा बन रहा है, तो हमें इसको छोटा कर देना है इस तरीके से। इस तरीके से हम इसको ये फिगर को छोटा कर देंगे। छोटा करने से ये बहुत ज़्यादा छोटा हो जाता है क्योंकि मल्टी के अंदर हमें जो टाँके की लेंथ होती है यहाँ से लेके यहाँ तक की, वो कुछ ना कुछ लेंथ जो होती है वो लेंथ का मिनिमम साइज़ तो रखना ही होता है। ये वाला जो लेंथ होता है वो लेंथ यहाँ पे बहुत बड़ा हो गया है, दस एम एम का। तो हमें यहाँ पर भी इसको थोड़ा सा छोटा कर देना है इस तरीके से। ग्रुप जो भी बना हुआ डिज़ाइन का है वो ग्रुप आपको कभी भी अनग्रुप नहीं करना है। अगर फिगर को छोटा बड़ा करने की ज़रूरत पड़े तो वो हम यहाँ पे कर सकते हैं। इस तरीके से हमें ये वाला जो पार्ट है उसको हम यहाँ पे अरेंज कर देंगे इस तरीके से। ये जो हमारा फिगर जितना भी बना हुआ है वो सारे के सारे फिगर को हम यहाँ पे इस तरीके से अरेंज कर देंगे। ये यहाँ पे है, ये यहाँ पे है और ये यहाँ पे बना हुआ है। इस तरीके से हमारा ये वाला जो फिगर है वो सारे के सारे फिगर हम यहाँ पे अरेंज कर देंगे। अरेंज करने के बाद ये हमारा शायद ड्राइंग भी कंप्लीट हो जाएगा। तो हम इसका पंचिंग भी यहाँ पे करने वाले हैं। इस तरीके से हमारा जो भी फिगर बना हुआ है वो फिगर को हम यहाँ पे अरेंज कर देते हैं इस तरीके से। इस तरीके से डिज़ाइन को आपको प्रैक्टिस करना है। जितने भी फिगर आपको टेढ़ी मेढ़ी डिज़ाइनों का फ़ोटो वगैरह कुछ भी आपको मिलता है तो इस तरीके से ही आपको प्रैक्टिस करना है। तो प्रैक्टिस जितना ज़्यादा आप डिज़ाइनों की करेंगे उतना ही आपको डिज़ाइन के अंदर कुछ ना कुछ डाउट आएगा, तो आपको डाउट क्लियर करने में भी आसानी रहेगी, क्योंकि आपको कुछ ना कुछ डिज़ाइन के अंदर डाउट आएगा तो आप नया कुछ सीख पाएंगे। इस तरीके से हमने ये वाला डिज़ाइन जो है हमारा वो बना दिया है। अब हमें इसका पंचिंग करना है। पंचिंग करने के लिए सबसे पहले दोस्तों आपको ये करना है कि डिज़ाइन को होम के ऊपर ले लेना है। कीबोर्ड के अंदर होम बटन है उसके होम के ऊपर ले लेना है। उसके बाद आपको अल्टर एस you press करना है और यहाँ पे ये मार्क लगा के आपको सेव कर देना है। तो आपका मशीन का जो पोजीशन होता है वो यहाँ पे ज़ीरो सेंटर के ऊपर आ जाता है। इस तरीके से आपको होम प्रेस करना है। होम प्रेस करने के बाद अब आपको यहाँ पे पंचिंग करना है। पंचिंग किस तरीके से करेंगे, यहाँ पे हम शुरुआत करेंगे। चलो अंदर से ही शुरुआत कर लेते हैं डिज़ाइन के पंचिंग की। यहाँ से इस तरीके से हम यहाँ पे इसका पंचिंग कर देंगे। पहले हमने इसको पंचिंग कर दिया। पंचिंग करने के बाद अब हमारा यहाँ पे ये वाला फिगर जो पंच हो जाता है तो हमें ये मिरर को भी साथ में इसके पंचिंग कर देना है। इस तरीके से हमने मिरर को पंचिंग कर दिया। मिरर को पंचिंग करने के बाद एक पॉइंट हमें यहाँ से यहाँ ले लेना है ताकि हमारे डिज़ाइन के अंदर जंप ना रह जाए। जंप ना ना रहे इसके लिए ही हमें यहाँ पे इसको पंच कर देना है। उसके बाद रन को पंचिंग करेंगे, रन को सिलेक्ट करेंगे और इसको कंट्रोल डी करके डुप्लीकेट कर देंगे। फिर से एक बार हम यहाँ पे इस तरीके से एक रन ले लेंगे और उसके बाद यहाँ पे इसको भी हम यहाँ पे पंचिंग कर देंगे। पंचिंग करने के बाद ये पंचिंग हो गया। उसके बाद हम यहाँ पे रन को पंचिंग करेंगे, कंट्रोल डी करके डुप्लीकेट कर लेंगे। फिर से एक मैनुअल टाका यहाँ पे लगाएंगे और ये वाला जो रन है वो रन को हम यहाँ पे पंचिंग करेंगे, कंट्रोल डी करेंगे। फिर वापस मशीन को लेके इस तरीके से हमें यहाँ पे जो भी रास्ते में चीज़ें आती है उसको हमें यहाँ पे control X V control X V करते जाना है ताकि हमारा रास्ते में जो भी फिगर आता है वो पंचिंग उसका बाकी ना रहे। इस तरीके से हम यहाँ पे इसका पंचिंग कर देंगे।
ये हो गया यहाँ पे इस तरीके से। ये वाले जो दो भी फिगर है वो दोनों को एक ही पॉइंट से हम यहाँ पे पंचिंग कर देंगे और उसके बाद नीचे आ जाएंगे और यहाँ पे कंट्रोल एक्स we करके इसको पंचिंग कर देते हैं। अभी हमारा ये वाला डिज़ाइन यहाँ पे पूरा हो जाएगा, लेकिन ये वाली जो दो फिगर बने हुए हैं मोटिव के अंदर वो हमारा पंचिंग करना अभी बाकी है। तो उसको पंचिंग करने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ से शुरुआत करनी पड़ेगी। लेकिन ये मोटिव जो है वो उल्टा यहाँ से चल रहा है, ये यहाँ से चलना चाहिए, उसकी वजह यहाँ से चल रहा है। तो हम यहाँ पे इसको पहले यहाँ से रिपीट देंगे, उसके बाद कंट्रोल एक्स करके ये नीचे का पार्ट जो है उसको डिलीट करके यहाँ पे कंट्रोल we करेंगे तो उसका जो यहाँ से चलने वाला था वो अब यहाँ से चलेगा। इस तरीके से देखिए दोस्तों, यहाँ से चलेगा। अब वो यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद इसको पंचिंग कर देंगे। पंचिंग करने के बाद ये जो हमारा ट्रैवल रन आता है, यहाँ पे ये ट्रैवल रन आता है, वो ट्रैवल रन नहीं आना चाहिए। वो ट्रैवल रन ना आए उसके लिए हमें यहाँ पे एक मैनुअल टाँका लेना है। मैनुअल टाँके को यहाँ से लेके इस तरीके से हम इसको यहाँ पे पॉइंट दे देंगे तो ये हमारा जो मैं जो यहाँ पे ट्रैवल रन था वो ट्रैवल रन यहाँ से निकल जाएगा और इस तरीके से हमारी डिज़ाइन यहाँ पे फिनिश हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के अंदर आपको पता चल गया होगा कि कोई भी हमारा मटेरियल जो हमने प्रोवाइड किया है आपको, वो मटेरियल का इस्तेमाल करने के लिए किस तरीके से हमें यहाँ पे सेट करना होता है डिज़ाइन को। आपको पता चल गया होगा कि सिंपल डिज़ाइन जो होती है उसको किस तरीके से ड्राइंग और पंचिंग किया जाता है। अगर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहता है तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।